देखो ये गाड़ी की चट के ऊपर जाके मस्ती करता है देखो कैसे मस्ती कर रहा है ये दूसरा निकला ये तीसरा निकला यह देखो जांशू क्या कर रहा है देखो देखो क्या कर रहा है देखो इसकी मस्ती सुबह सुबह चलू हो जाती है जमी भी मिटी थी बारिश आने के वज़े से सारी मिटी निकाल दी जगे जगे से जांशू के स्कूल की छुटियां कतम होने वाली है कुछी दिनों में जांशु का स्कूल वापस से स्टार्ट होने वाला है और जांशु देखो कर रहा है मस्ती ये सुबह सुबह मॉर्निंग में मैं आलू लिक रहा है था और इस आलू के साथ ही मस्ती चल रही है इसकी इदो इदर खाना बना रही है बीवी और इधर चल रहा है TV और जांशू की चल रही है मस्ती जांशू आपका स्कूल चलू होने वाला है कुछी दिनों में तो आप स्कूल में जाके क्या करोगे मस्ती करोगे आप गर में तो इतनी मस्ती करते हो जिसकी कोई हद नहीं है इतने पी लोग नए जूड़ रहे हैं हमारे इस चैनल के साथ मैं उनको बता दूँ यह है जियांशु शर्मा जिसकी चलती है बहुत ज्यादा मस्ती और कुछ ही दिनों में स्कूल स्टार्ट होने वाला है फिर देखते हैं स्कूल में क्या मस्ती चलती है कुछ नए ऊठा के खाया है यह को यह सुबह अभी और कुछ अभी फीक दी ती और कचुड़ी अब कोड़ी उठा के खा रहा है इस पाइप लगा दी है पानी वाली तो बारिस का टाइम चला गया जमीन शूक गई टुफान चला गया है और मक्की सुक चुकी है मतलल जमीन सुक चुकी है तब मक्की में और भिंडी में फिलाल पानी लग रहा है जांशू में लगा रहा हूं पानी इन पोदों को जांशू के साथ हैं हमारे चोटे-से एक गारण हमारे बघिची के अंदर मैंने बेंगन उगाए हैं काफी सारे कम सकम 50-60 बेंगन के पोदे होंगे यहाँ पे यह दखो यह बेंगन के पोदे हैं बेंगन के बीज से हमने यह बेंगन को उगाने की कोशिश करी थी और सारे बीज लगबग उग चुके हैं कुछ यहाँ पे हैं कुछ यह रे कुछ यह र पोदे होंगे ट्रांसफर करेंगे तो इस बार कम सकम 10-15 पोदे में उगाने वाला हूं बागी तो सब वेस्ट हो जाएगा वेस्ट करना पड़ेगा एक्चुल में तोंकि 100 पोदे तो बहुत ज्यादा होगे बेंगे आओं मक्य में पानि लगे लग गया उस मक्य में भी लग बिंडी में वह लग आँची की अलग से मस्ती देखो गाड़ी की ऊपर बेठा हुआ है इसने डिया निया शोक व्थ पाल लिया है यह गाड़ी की चत की उपर जाके जाग देखो कैसे मस्ती कर रहा है जांशूक ऐसे नहीं करना यह गाड़ी के चट उपर मत करो ऐसा आप मस्ती कर रहे हो लेकिन चट खराब हो जाएगी मत करो बिल्कुल ऐसे नहीं करना गलत बात फाइनली यहां से काम हो गया कंप्लिट अब जांशूक साथ हम जा रहें अंदर बोदों में पानी लगा कर आया है और अब इसको चाहिए एनर्जी अब यह खारा तर्भूज तर्भूज लेकर आया फ्रीज में से बोल रहे है कि इसको काटो और मुझे तर्भूज के लाओ दो खाएंगो अर्ण भार भूज काटो जानषी काट्रफंट पिंज्रे के अंदर चार चुए फाइबर शीत लगाने के बाद यह चूह आए आएं,गर फाइबर शीत लगाने से पहले घर के अंदर चूह के बच्चे थे जो आज यानि काफी दिन बाद निकले हैं, इस पिंजरे की अंदर काफी दिन बाद आये हैं, ऐसा नहीं है कि फाइबर शीट लगाने के बाद चुहे अंदर आये हैं, जांशू का गया, जांशू, चुहे के बच्चे, देखो, इनको फेक के आता है जंगल में, पैदल पैदल और इस बार पिंजरे में पकड़ लिए, चार चुहे के बच्चे, जांशू अजात कर रहा है फिर से चुहों को, वह निकल गया, यह दूसरा निकला, यह तीसरा निकला, चोथा काई है, जांशू झोटा, वह निकल गया, चारो चुहे निकल गये, फाइनली जंगल के एरि जाए हुआ है चक्की पे और कनक लेकर जानशु देख रहा है और कनक विसी जा रही हमारी बाइक से आए हम लोग और थोड़ी देर में बस पांसात मिनट में हम यह से आटा लेकर जाने वाले हैं और यह रोड में रोड दोस्तों यह था आज का वलोग शोट एंड स्वीट ज कांफी सारी के बच्चे दौस्तों नफे फाट्न फाइबर शीट लगाई थी लेकिन अलड़ी पहले से मदा सिक गर के अंधर थे टो चूह की चार बच्चे थे जो ने में हम् में हैंना चैनल को सब्सक्राइब करें दोस्तों मैं आप से जाशु साथ मिस्त निव लोग में झाल झाल